वॉशिंगटन में जारी नेटो के शिखर सम्मेलन का आज आखिरी दिन है। अब तक इस सम्मेलन में यूक्रेन युद्ध का मुद्दा छाया रहा है। नेटो के सदस्य देशों ने कहा कि वो भविष्य में यूक्रेन की नेटो सदस्यता देने से पीछे नहीं हटेंगे। साथ ही उन्होंने यूक्रेन के लिए और अधिक मदद का वादा भी किया है। हालाँकि 32 सदस्यों वाले मुल्क के इस सैन्य गठबंधन ने यूक्रेन को सदस्यता देने की कोई समय सीमा तय नहीं की है। उनका कहना है कि रूस यूक्रेन युद्ध में यूक्रेन की कोशिशों के लिए उनका समर्थन अटूट है। नेटो ने अगले साल यूक्रेन को 40 अरब डॉलर की मदद देने का वादा भी किया है, जिसमें एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान और एयर डिफेंस सपोर्ट भी शामिल है। और यूक्रेन ने नेटो सदस्यों की तरफ से अतिरिक्त सैन्य मदद की घोषणा का स्वागत किया। इस पर और ज्यादा जानकारी दे रहे हैं कीव में मौजूद बीबीसी संवाददाता जेम्स वाटरहाउस।
Here lies the difficulty.
अब राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की और उनकी सरकार के लिए एक काफी पेचीदा स्थिति बन गई है। उन्हें जो मिला है उसके लिए उन्हें शुक्रगुजार भी दिखना है और वो खारिज भी नहीं कर सकते, क्योंकि आपको एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान देने के भी पक्के वादे किए गए हैं। आपको नीदरलैंड्स और यूरोपीय संघ की तरफ से भी बड़ी मदद मिल रही है और एयर डिफेंस सिस्टम भी इसमें शामिल है, जिसकी यूक्रेन को सख्त जरूरत है। पर इन सब के बावजूद यूक्रेन और सैन्य मदद के लिए दबाव बनाने की कोशिश करेगा।
Looking to push for more.
इस बीच चीन ने नेटो को चेतावनी दी है कि वो रूस के साथ उसके संबंधों में टकराव पैदा करने की कोशिश ना करें। नेटो सैन्य संघ गठबंधन ने इससे पहले चीन पर आरोप लगाया था कि वो यूक्रेन युद्ध में रूस की मदद कर रहा है। इस पर और जानकारी दे रहे हैं बीजिंग से बीबीसी संवाददाता स्टीफन मैकडॉनल्ड।
But the accusation is that
आरोप यह है कि चीन रूस के साथ व्यापार मजबूत करने के साथ साथ कुछ ऐसे पुर्जे भी दे रहा है जिनसे आम लोगों के लिए तो चीजें बनाई ही जा सकती हैं, साथ ही इनकी मदद से हथियारों का उत्पादन भी किया जा सकता है। और इस आरोप को चीन खारिज करता है, पर नेटो चीन पर ऐसा करने का आरोप लगा रहा है।
weapons production, and this is the allegation. Now, China you know, denies this,
जवाब में चीन की सरकार ने नेटो से कहा है कि वो चीन को एक खतरे के रूप में बढ़ा चढ़ाकर पेश करना बंद करे। इस बयान के साथ साथ चीन ने कहा है कि नेटो को इस तरह की अस्थिरता पैदा करने की बजाय वैश्विक शांति के लिए और ज्यादा काम करना चाहिए।
rather than this type of destabilization.